नमस्ते विद्यार्धिमित्रों, एक्सिलांट एजुकेसन जैनल पर आपनू सागच्छी आजे आपने अभ्यासकार इसु दोरांच विशय हिंदी पाठ आठ राजा का इसा तो विद्यार्धिमित्रों जो तमे चैनल पर नवा होई चैनल सब्सक्राइब नव करियो है तो जरूती चैनल सब्सक्राइब करी लेजो जेती कारीने नवा वीडियोने अपडेट तमने तरदज मनता रहे प्रक्रण आठ राजा का इसा प्रस्टन एक सही विकल चुन कर बॉक्स में टिका निसान की जी एक किसान का बैल कैसा था तो जवाब हो से कमजोर दो किसान की किस बात से राजा भोज प्रपावित हुए काम के काम में लगन तीन दूसरा बैल आने तक हल क्यों दूसरा बैल आने तक हल में कौन जूत्र गया तो राजा चार राजा भोज केसे राजा थे प्रजा वत्सल राजा थे पांच राजा किसान की किस बात से प्रसन्न हुए जवाब किसान ने मोती लेने से इनकार कर दिया प्रस्टन बे निमना लिखी द्वाक्य कौन किसे कहदाये लिखे एक अरे भाई जरा सुन लो सुनो दो राजा किसान को कहता है दो जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो किसान राजा को कहता है तीन तो फिर तुम बताओ मैं क्या करू किसान राजा को कहता है चार अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना राजा किसान को कह दाए पांच ये मोती तुमारे खेत में उंगे है इन पर तुमारा हक है राजा किसान को कह दाए प्रश्णदान अ नमन लिखेत प्रश्णों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए एक राजा बोज ने अपना रद क्यों रोका जवाब, किसान हल चोत रहा था, मगर उसके हल में एक ही बैल है, दुसरे बैल के स्थान पर उसकी स्त्री हल खीच रही है, यह देख राजा भोजने अपना रत रोक दिया दो, आपके गाउं के असपास कौन सी फसले पैदा होती है, जवाब, मेरी गाउं के असपास कपास, मुनफली, बाजरा, चवार, लसून, प्याज, गेहू, चो, चना और सरसों पैदा होते हैं तीन, किसान हमें किस प्रकार उप्योगी है, जवाब, खेती करते के किसान अरत रसे अनाज सबजिया पैदा करते हैं, गन्ने की फकसल भी उगाते हैं, उनके द्वारा उत्पन अनाज सबजिया अधी चीज बाजार में बिखने के लिए आती है चार, किसान के हल में एक ही बैल क्यों था? क्यों कि एक बैल मर गया था और बैर करिदने के लिए किसान के पास पैसे नहीं थी पांच, राजा बोज ने ब्रह्मान करते हुए क्या देखा? जवाब राजा बोज ने ब्रह्मान करते हुए देखा कि एक खेत में एक किसान हल चला रहा है, मगर उसके हल में एक ही बैल है, दुसरे बैल के स्थान पर उसकी पतनी हल खिंच रही है चे, किसान सारे मोती लेकर कहां पहुचा? जवाब, किसान सारे मोती लेकर राजा भोज के पास पहुचा? प्रश्ण द्रण, बह, निमना लिखीत प्रश्णों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए एक, किसान खेती के लिए किन-किन साधनों का उप्योग करते हैं? जवाब, किसान खेती के लिए हल, बैल, टेक्टर, कुदाल, पावडा, वसिया, आधी साधनों का उप्योग करते हैं? दो, किसान सर्मिनदा क्यों हो गया? जवाब किसान को पता नहीं था कि अपने दो बेल लेकर जिसने उसकी सहायता किये वह और कोई नहीं सेम राजाबोजे इसलिए जब महाराज ने किसान को अपना परिचे दिया तब किसान बहुत ही सर्मिंदा हो गया तीन राजाबोज ने किसान के पास जाकर क्या कहा जवाब, राजाबोध ने किसान के पास जाकर कहा, कि बले आत्मी तुम यיא क्या अत्याचार कर रहे हो, बला कहीं स्तरिकों भी बल में जोता जाता है क्या चार, राणी ने पूरी बात सुनकर क्या कहा? जवाब, रानी ने पूरी बात सुनकर कहा, तुमारा बेल तो कम चुरोगा, वो हमारे बेल का सत्त नहीं दे सकेगा, इसलिए तुम दोनों ही बेल ले जाओ पांच, किसान ने मोती लेकर लेने से इंकार क्यों किया, जवाब, किसान ने मोती लेने से इंकार क्यों कि उसके अनुसार वह मोती राजा के परिस्तम से उत्पन होये थे, इसलिए राजा ही उनका सही मालिक था छे, राजा हल में क्यों जूती? जवाब, राजा ने उस किसान की स्त्री को अपने बैल लेने बेजा और उस त्री की जगा को धल में चूत गए प्रश्ण चार, सोचकार निमनलिखीत प्रश्णों के उत्तर लिखी एक, अगर आप राजा हो तो किसान की किस तरह मुख साइधा करते? जवाब, अगर मैं राजा होता तो मैं भी राजा भोज की तरही किसान की मदद करता और अपने बैल किसान को दे देता और और भी कुछ आवश्यकता होती तो मैं किसान की आवश्यक मदद चरूर करता तो मेरा जवाब है यहा, मैं बेल गाड़ी में गुमना घुमने जाती हूँ यह तो चायोंगी, क्योंकि बेल गाड़ी में पेट्रोल डीजल नहीं लगता, मोटर गाड़ी के मुकाबले बेल गाड़ी में दुर्गिटना नहीं होती बेल गाड़ी की यात्रा अधिक मज़िदार, सस्ती और सुरक्षित होती है अता मैं मेल गाड़ी में खुमना पसंद करूँगा या तो चाहूंगी ती, किसान की जग़ अगर आप होते तो बेल की जग़ औरत को अल में जोते क्यों? किसान की जग़ अगर में होता तो बेल की जग़ औरत को अल में नहीं जोता क्योंकि ऐसा करने से वह औरत ठक सकती है वह औरत बिमार भी पढ़ सकती है और वो औरत और कोई भी घर का काम या दुसरा काम नहीं कर सकेगी और ठक जाएगी और बिमार पड़ेगी इसलिए मैं उसको खेत में नहीं जोटता प्रश्चन बाच निमन लिखीत सब्दों के बाद आने वाले सब्द सब्द कोई में से डूनकर उनके अर्थ लिखे एक परिस्रमी परिस्रम तो परिस्रमी यानिके मैनत दो कमजोर तो सब्द होगा कमजोरी अर्थ होगा निर्वल्दा तीन, राजकोस, सब्द बनेगा राजकोसिय, अर्थोगा खजाने से सम्मन्दित, चार, उम्दा, तो उम्दाना, उमंग में आना, पांच, अत्याचार, तो अत्याचारी, अन्याई, च, दिक्कत, तो दिक्करी, याने दिक्गज, प्रस्टन च, नीमना लिखी, द्विशाई पर, आट से दस वाक्य लिखी, प्रुक्षो का मुहत्व, तो विद्यार दिमित्रो, अमोश्टाइम भी प्रस्टन चे, पर इक्सा मा, अपांच मारक मा, ऐसे पुछाई से, तमें बाकु करी ले जो, पेड दर की तरती के सबी जीव सुष्टी के लिए बहुत ज्यादा मुहत्वपून है, पेडों की जग वज़ा से हमें बुजन और अक्सिजन मिलता है, पेड हमें कई रोक्स के इलाच से अउसदी प्रदान करते हैं, पेड पुथ्वी का वात्तावरण, यानि की सा सूध रखता है, पेड प्रकास संसलेशन करिया के दोरन करवन डायोक्साइड जैसी घातक गेस अपने अंदर ले लेता हैं, और ऑक्सिजन बाहर छूड़ता हैं, जो हम सभी के लिए बहुती जरूरी है, ऑक्सिजन सबसे आवश्यक वायू है, ऑक्सिजन की मदद से जी सुरक्षित और रह सकते हैं, और जीवित रह सकते हैं, पसू, पक्सि, कीडे और अन्यक और कई अन्यक जीवित प्राणी अपने अस्तित्वा और रहने के लिए पेड़ों पर अधारित हैं, पेड खाद्य सुंगला के निचले बाग में मौजू थें, क्योंकि वे प्रकास संसलिशन की प्रक्रिया से, कि माध्यम से, अपना वोजम स्वयम बना सकते हैं, प्रश्टन साथ, नीचे दिये गए चित्र के बारे में पाच वाक्य लिखी, इस चित्र में एक समरुद्ध गाउं का द्रश्य है, गाउं में कुछ पक्के मकान और कुछ साधरन गर है, गाउं की बाहर एक कुवा है, कुवे से कुछ देर एक बेल खड़ा है, गाउं में जाने का रस्ता साब सुत्रा है, एक लड़का और लड़की गाउं में जा रहे हैं, चित्र में एक और गाउं से लगे हुए खेत हैं, एक खेत में तयार फसल दिखाई दी रही हैं, पोद खेत में दान के पोधे हैं खेतों के असपास पेड लगे हुए हैं इस प्रकर चित्र में दिखाया गया गाउं सच्मुची बहुती सुन्दर है प्रस्टा आठ सहिंगताक्षर का उप्योग करके दोडो सब्द लिखे उदेश्य तो मुद्धा मुद्धत पद्म तो पद्मपानी पद्मीनी ब्राम्मन तो ब्रह्मान ब्रह्मा चिन तो विय वही चिन द्वार तो दिगू द्वारा सुद्ध तो बुद्ध सिद्ध तो ये जो है ये भी मोश्टा एंपिये क्विश्च परिकसा में पुछे 9. नीचे दिये गए मुहावरों का अर्थ देख कर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए 1. आखो का दारा होना, बहुत प्रिय होना यह अरेक बार परिक्सा में पुछा जाता हैं, आप अच्छी तरह से तैयार कर लिजीगा मेरा बेटा मेरी आखो का दारा है 2. चीवन दान देना, यानी जान बक्स देना, राजा ने उसके उसको जीवन दान दिया 3. माथा ठनकना, सीर में अलकी दमक, उसका माथा ठनक रहा है 4. आथ बटाना, मदद करना, मैं मेरी माँ को रसोई काम में मदद करती हूँ या दो मैं मेरी माँ को रसोई गर में आथ बटाती हूँ दोने वाक्या आप लिख सकते हैं 5. रा दिखाना, यानी सही रास्ता दिखाना पहले हुए आदमी को सही रास्ता दिखाना चाहिए प्रश्ण दस निमना लिखीत परिचेत पड़कर उसमें दिये गई विशेशन वाले सब्द पहुचान कर लिखिए तो विशेशन दर्शाने वाले सब्द काले-काले, रंगवी-रंगी, छोटे-छोटे, तीन, सुन्दर, हरी, बहुत और सफिद उपर दिये गए वाक्यों में से किनी चार सब्दों का वाक्यों में प्रयुक कीजिए तो ये भी मोश्टा एमपी है आप कर लिए न एक, छोटे-छोटे, छोटे बच्चों के, आज, छोटे-छोटे हैं, छोटे बच्चों के हाथ, छोटे-छोटे हैं, हाथ, छोटे-छोटे हैं दो, कनेया के काले-काले बाल थे, तीन, रात बहुत सुन्दर थी चार, बाग में रंग-वि-रंगी फूल हैं तो विद्यार्दी मित्रो अधना अब्यास पूनत आई शे तुमने वीडियो पसंद आवे वीडियो ने लाइक सेहर सुब्स्क्राइब जरूति करजो तुमार अभीजा मित्रों ने पन सेहर करजो कॉमेंट बॉक्स मा कॉमेंट जरूति लगजो तुमने वीडियो क्यों लागयो थेंक यू